खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, आप देख रहे हैं India Time24news और मैं हूं आपके साथ दीपक। बीते दिनों सन की तानाशाह किमजोंग को लेकर तमाम तरह की अटकलें लगाई गई, लेकिन 20 दिनों बाद जैसे ही वो सामने आया उसके बाद से कहा जा रहा है ये किमजोंग नहीं बल्कि उसका हमशक्ल था। अगर ये उसका हमशक्ल भी था तो ये कोई नई बात नहीं है, क्योंकि दुनिया में कई ऐसे लोग हैं जो किसी खास मकसद के लिए अपने हमशक्ल को इस्तेमाल करते हैं। जरा देखिए हमारी रिपोर्ट। नॉर्थ कोरिया के तानाशाह किमजोंग की सेहत को लेकर अब भी अनिश्चितता बनी हुई है। अमेरिका और साउथ कोरियन खुफिया एजेंसियों के मुताबिक अप्रैल के दूसरे हफ्ते में किम की हार्ट सर्जरी हुई, जो असफल रही। इसके बाद से किमजोंग के ब्रेन डेड होने या मरने तक के कयास लगने लगे। ठीक 20 दिन बाद तमाम अटकलों पर विराम लगाते हुए किम राजधानी प्योंगयांग के पास एक समारोह में दिखे। इसके बाद से कहा जा रहा है कि ये उनका बॉडी डबल है। हालांकि ऐसे किसी दावे की अभी तक पुष्टि नहीं की गई है। वैसे अगर ये बॉडी डबल है भी तो किम अकेले ही नहीं बल्कि दुनिया के कई बड़े नेताओं के हमशक्ल रह चुके हैं। जेनिफर जैंग नामक एक ब्लॉगर ने किम की कई तस्वीरें Twitter पर डाली है। इनमें उन्होंने दिखाया है कि किमजोंग के दांत, कान और बाल में किस तरह का अंतर है। यहां तक कि ब्रिटेन की पूर्व सांसद रही लुइस मैंस का भी कहना है कि किम पब्लिक प्लेस में अक्सर अपने बॉडी डबल का इस्तेमाल करते हैं ताकि उनकी जान को खतरा ना हो। ये आमतौर पर किसी न किसी तरह से एक्टिंग से जुड़े होते हैं, जैसे किसी अभिनेता या अभिनेत्री की जगह कोई खास सीन करना। ये सीन खतरनाक हो सकते हैं या फिर न्यूडिटी वाले हो सकते हैं, जिसे लेकर एक्टर सहज ना हो। ऐसे दृश्य के लिए मिलती जुलती कदकाठी और चेहरे मोहरे वाला व्यक्ति ही लिया जाता है। ये लगभग एक समान होते हैं और उन्हीं की तरह एक्सप्रेशन भी होते हैं जिनकी जगह उन्हें लिया गया है। ये लोग बॉडी डबल कहलाते हैं। इन्हें स्टैंड इन भी कहा जाता है। कई बार चेहरा ना मिलकर कदकाठी मिलने पर बिना चेहरा दिखाए ही बॉडी डबल का इस्तेमाल किया जाता है। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि ये बॉडी डबल किस मकसद से इस्तेमाल किए जाते हैं।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आइए आपको बताते हैं कि ये बॉडी डबल किस मकसद से इस्तेमाल किए जाते हैं।
फिल्मों के अलावा राजनीति में भी बॉडी डबल का खूब इस्तेमाल होता है। इन्हें पॉलिटिकल बॉडी डबल कहते हैं। ये फिल्मों से कई ज्यादा सेंसिटिव मुद्दा होता है क्योंकि इसमें जान का खतरा रहता है। आमतौर पर राजनेता अपने बॉडी डबल का उपयोग तभी करते हैं जब उन्हें जान का खतरा हो। ऐसे में सार्वजनिक सभाओं या कोई दूसरी मुलाकातों के लिए वे अपना हमशक्ल खड़ा कर देते हैं। यहाँ भी किसी नेता का बॉडी डबल होने की अहम शर्त है कि कद, वजन और चेहरा लगभग समान हो, साथ ही अभिनय भी आना चाहिए। राजनेताओं के बॉडी डबल के लिए बकायदा कई इंटरव्यू होते हैं। देखा जाता है कि कहीं कोई कमी तो नहीं या किसी बात में वो असल से अलग तो नहीं। इसके बाद शुरू होता है ट्रेनिंग का सिलसिला। हमशक्ल को किसी खास वक्त के लिए तैयार किया जाता है ताकि थोड़ी देर या दिनों के लिए वो असल नेता को रिप्रेजेंट कर सके। वैसे इसमें जान का खतरा भी होता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई नेता किसी खास शख्स या पार्टी में अलोकप्रिय हो या उसका कोई फैसला कुछ लोगों को अखरता हो तो बॉडी डबल को असल मानने वाले उस पर जानलेवा हमला भी कर सकते हैं। वैसे आमतौर पर नेता अपने बॉडी डबल को चैरिटी प्रोग्राम में भेजते हैं जहां कोई सार्वजनिक घोषणा करने की जरूरत ना पड़े। माना जाता है कि अमेरिकी लीडर हिलरी क्लिंटन ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हुए आतंकी हमले की वर्षी पर अपने बॉडी डबल का इस्तेमाल किया था। पहले उन्हें निमोनिया होने की खबर आ रही थी, लेकिन कुछ ही घंटों बाद वे आयोजन में दिखी। इसके बाद से ट्रंप समर्थकों ने Twitter पर hashtag Hillary body double trend करवाना शुरू कर दिया। बहुत से लोगों का मानना है कि हिलेरी पहले भी बॉडी डबल का उपयोग करती आई है। पॉलिटिकल अभिनेत्री टेरेसा बैरल उनके बॉडी डबल का काम करती है। हालांकि खुद टेरेसा ने कहा कि वह उस दौरान देश से बाहर थी। वैसे कई वर्ल्ड लीडर ऐसे हैं जिनके बॉडी डबल रह चुके हैं। इनमें से एक है सद्दाम हुसैन। यूएस की खुफिया एजेंसियों के अनुसार इराक के इस भूतपूर्व तानाशाह के पास एक नहीं बल्कि कई बॉडी डबल थे। सद्दाम के बॉडी डबल इतने असल होते थे कि जब 2003 में उन्हें पकड़ा गया तो डिफेंस सेक्रेटरी को चेक करवाना पड़ा कि वो असल ही है या फिर बॉडी डबल। हुसैन की बॉडी डबल प्लास्टिक सर्जरी करवाते थे। यहां तक कि हुसैन के शरीर पर चोट या गोली लगने के निशान भी हमशक्लों को अपने शरीर पर बनवाना पड़ता था। सद्दाम के बेटे उदय हुसैन का भी एक डुप्लीकेट था, जिसका दावा था कि उदय के भ्रम में उसे 26 बार गोलियां लग चुकी हैं। तो आपने देखा कि दुनिया में ना केवल किमजोंग अपना डबल बॉडी इस्तेमाल करता है, बल्कि दुनिया में कई ऐसे वर्ल्ड लीडर हैं जो किसी न किसी खास मकसद से अपना डबल बॉडी इस्तेमाल करते हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए India time 24 news. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।